डेली करंट न्यूज़ में अभी की खबर है, कर्नाटक राज्योत्सव दिवस। हर साल एक नवंबर को कर्नाटक स्थापना दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को राज्योत्सव दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। यह खास दिवस उस दिन का प्रतीक है जब कर्नाटक राज्य अस्तित्व में आया। 1956 में दक्षिण भारत में कन्नड़ भाषी क्षेत्रों के विलय से इस राज्य की स्थापना हुई। भारत की स्वतंत्रता के समय दक्षिण भारत पर मैसूर राज्य, हैदराबाद के निज़ाम, मद्रास, अब चेन्नई प्रेसिडेंसी और बॉम्बे, अब मुंबई प्रेसिडेंसी का शासन था। 1956 में अन्य निकटवर्ती राज्यों के कन्नड़ भाषी क्षेत्रों को शामिल करने के लिए मैसूर राज्य की सीमाओं को परिभाषित किया गया। एक नवंबर 1973 में इसका नाम बदलकर कर्नाटक कर दिया गया। इस उत्सव के दिन कर्नाटक सरकार राज्योत्सव पुरस्कारों की घोषणा करती है। राज्योत्सव पुरस्कार कन्नड़ संस्कृति और कर्नाटक में प्रमुख योगदान देने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। इस दिवस के दिन राज्य की सांस्कृतिक विरासत और समृद्धि को प्रदर्शित करने के लिए पूरे कर्नाटक में कई सांस्कृतिक कार्यक्रम और समारोह आयोजित किए जाते हैं। इस दिन आधिकारिक तौर पर कर्नाटक ध्वज फहराया जाता है। चलिए अब जानते हैं कर्नाटक के बारे में। यह दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में स्थित भारत का एक राज्य है। इसका गठन 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन अधिनियम के माध्यम से विभिन्न कन्नड़ भाषी क्षेत्रों को एक साथ लाकर किया गया था। इसकी राजधानी बेंगलुरु है, जो प्रौद्योगिकी और नवाचार की दृष्टि से प्रमुख है। इसे भारत की सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है। इसकी सीमा महाराष्ट्र, गोवा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु और केरल से लगती है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Karnataka Rajyotsava दिवस हर साल एक नवंबर को मनाया जाता है। दो, कर्नाटक का नाम बदलने का निर्णय 1973 में लिया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।